नमस्कार The HD News में आपका स्वागत है मैं आपके साथ अमिज्जा और The HD News में जो सबसे पहले गेस्ट है हमारे वो बिहार के नेतापर्थिपक्ष तेजस्वी आदव तेजस्वी जी The HD News जो ट्रेंड सेट करेगा यह हमारा टेग लाइन है आप क्या सुबकामना देना चाहेंग है जनता के परिशानी को छुपाया जा रहा है और इस दौर में अगर यह शुरुवात है तो मेरी पूरी शुपकामना है कि मंदारी से निश्पक्ष हो करके जो है जनता के आवाज को उठाए परिशानी को उठाए और जो चौथे खंबे का जो जिम्मेवारी है उसको करता हों से कि जो चाटुकारता करेगा जो अगल वगल रहेगा किसी का भी फोन है किसी का भी दवाब है मैं नहीं सुनगा मैं टिकट नहीं दूँगा और जो पार्टी के लिए काम करेगा मैं उसे टिकट दूँगा मैं उचे सम्मान दोगा यह मेरी जिम्मेवारी है यानि अब ये माना जाए कि RGD में पूरी तरह लोकसभाद चुनाप के बाद तेजस्वी याद अब डिस्टिनल लेने जा रहे हैं। देखे पूरी तरीके से नहीं पार्टी ने जो जिम्मेदारी सौपी हैं, हम उसको अच्छे से मंदारी पूर्वक निभाना चाहते हैं। और जाहिर सी बात है, जो पार्टी के लिए मेहनत करता हैं, मंदारी से दिन रात लगा करके पार्टी के विचारधारा को फहलाने का काम करता है, लाठी रंडे खाता है, जंडा दोता है। वैसे लोगों को सम्मान मिलना चाहिए। तो यही कवाइद है। हर पार्टी में हर तराइके के लोग रहते हैं। इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हमारी कोशिश है कि जो पार्टी के जिसने निश्पक्ष सेवा की है या काम किया है, वैसे लोगों को हम जो है, मौका दे है। वही मेरा सवाल है क्या ये माना जाए क्योंकि कई विधायक कई नेता इन दिनों ये कह रहे हैं कि तेजस्वी आदब को पूरी तरह से पार्टी की कमाल लेनी चाहिए क्योंकि कहीं न कहीं आर्जेडी में ये सवाल उठता है कि नत्रुत्तु करता कौन जब लालू जी नहीं ह हाला कि आप हमेशा से करते हैं कि लालू जी सब के मन में हैं सब के दिल में हैं लेकिन फिर भी नत्रुत्त पर सवाल उठता रहता है और कई विधायकों ने मांग किया है फुली चार्ज में तेजस्वी आदब को आ जाना चाहिए कोई इसे कौन क्या मांग करता है नहीं करता है लेकिन हमें जो जब्मेदारी है वो पूरी तरीके से पार्टी ने स्वाप रखी है हमें क्या करना नहीं करना राश्य द्यक्ष का कोई सवाल पैदा नहीं होता और कोई मतलब भी नहीं है पहले जो जब्मेदारी मिली है पहल लालू जी ही है। लालू जी के नाम पर लोग जो हैं, उनके विचार पर लोग हैं, एक पाउं पर खड़े हो जाते हैं। और उनकी जो following है वो किसी भी निता की following नहीं है उसे साब की देखिए हमने जो काम करना है पार्टी के संगर्ठन को लेकर के मजबूत करने का उसको हम लोग काम में लगे हुए हैं कौन क्या डिमांड करता नहीं करता है पार्टी में बिमर्च करके सारे फैसले लिए जाते हैं सब लोगों का रहता है अपना अपना इक्षा जताते रहते तो से कुल फ़र्णा है जसुई यादव की क्या इक्षा है मेरी इक्षा है कि पार्टी को दुबारा सत्ता में हम लाने का काम करें लेकिन सवाल तब भी उठते हैं जब आपकी सहयोगी पार्टी के कुछ नेता सवाल खरे कर देते हैं आपने कई बयान सुने होंगे ये मीडिया का सवाल नहीं है बलकि कई नेताओं के आपने बयान सुने होंगे तब क्या मन में आता है कि किस हिसाब से उन्हें टेकल करने क है तो सायोगी दलना जो भी सवाल उठाइए कोई एक पार्टी तो है नहीं सारे महागर बंदन के लोग उनके पार्टी में भी लोग है जो चुनाव लड़ना चाहते हैं उनको भी सीटे चाहिए लेकिन हम तो कहते हैं विनिबिलिटी फैक्टर जो जहां मजबूत है उसको मह क्या समझाने का प्रियास कर रहे हैं या अंदर खाने बातचीत चल रही है क्योंकि देखिए एक तो आप भी मानते होंगे कि लोग सबाचुना में गलती हुई है क्योंकि आप लोग ने लेट कर दिया आप भली काते थे कि हमारा तैह है सब कुछ हम राज खोलेंगे लेकिन यह देर हो गई थी नेता के सवाल पर तो राहूल गांदी जी को हम लोग ने माना ही था ना लेकिन सबसे बड़ी पार्टी बिहार में आरजेडी है तो सबसे ज्यादा सीटों पर भी आरजेडी ही लड़ी की नहीं लड़ी तो प्राक्टिकली जो विनेबिलिटी होनी चाह जाता रहता है इसमें बहुत अरगा तरका लगाते हैं लोग मिर्च मसाला लगाते हैं वह ठीक नहीं असलिए तो दिलचस्प बात है कि भाई किस प्रकार से एंडिये से लोग ठूट करके आएं यहां कम से कम गड़बंधन में शामिल तो हूए लोग महागडबंधन में ठ ठीक है नया नया महागडबंधन था है धीरी धीरी नादमी कोडिनेशन जो हता है मजबूत होता है तालमेल आपको लगता है वाकई कि जो एंडिये में खिस्तान चल रही है उसका फाइदा आर जेडी यह महागडबंधन उठा सकती है देखे भाईया हमको अपना काम करना ह दूसरे के घड़ में क्या चल रहा है हमको इस पर ध्यान ने देना वो रहें ना रहें किसी को चहरा बनाए या ना बनाए इससे आडिडी यह हमको कोई फर्क्ट पढ़ने वाला है नहीं हमें जो जब्मेदारी है हमारा जो काम है उस काम को हम लोगों को बाख़वी देना जनता के समस्याओं को उठाना है नौजवाने को समस्याओं को उठाना है उनका समधान करना है उनके लड़ाई लड़नी है समाजी क्निया धन्न पेक्ष्टा यह जो हमारी बुनियाद है इस पर हम लोग काम करेंगे वो क्या कर रहें नहीं कर रहें वो जाने है क्योंकि कभ यहां तक बात है जिसने जनादेश का अपमान किया हमारी बात चुरी हमारे पाटी में उपर से लिकर के नीचे लोग बड़े गुस्से में हैं उनका नाम सुनके ही गुस्से में रहते हैं हमारे जो लोग है कोई सवाल ही नहीं पाटी नाम पर अचा बस एक दो सवाल तेजस्वी जी आपसे पहला सवाल यह कि क्या महागडवनन में अब तक जितनी पार्टियां लोग सवाचुनाव लरी वो रहेंगी या किसी और की नई इंट्री होंगी या जो छोर के जाना चाहते हैं महागडवनन जा सकते हैं तेजस्वी आदब क्या चाहते हैं महागडवनन का सवरूप ऐसा कोई बात होगा तो आपको खबर किया जाएगा लेकिन जब आपका इशारा सब में है तो नितीजी सब में तो है नहीं वकाइदा वो तो है एंडिये में हैं भी 370 का उन्होंने विरोध किया प लेकिन और कोई अगर दल है उनके अलावा तो विचार किया जा सकता लेकिन नितीश कुमार जी के सवाल पर जिसने चार साल में चार सरकारे देने का काम किया हो बीजेपी को भी धोका दिया हमको भी धोका दिया अज इसका कुई जनधार नहीं नारा तो है सच्छा है अच् क्या है उनके आक्षिन को देखिए क्या बिहार में सुशाशन है डीजीपी कहता हमको को कोई गुरली मारके चला जाएगा तो ज्यादा कुछ हमको नहीं कहता है चलिए तेजस्वी आदब थे हमारे साथ पहला एंट्रिव्यू तेजस्वी आदब का इसके बाद भी हम तमाम नेताओं से बात करेंगे बिहार के जारखंड के जितने दिगजनेता है उनसे हमारी बातचीत जारी रहेगी और यह समझने का हम परियास करेंगे कि आखिर देश बिहार जारखंड की पॉलिटिक्स कहा जा रही है